चकदे फड्डे नबदे गिल्ली। और ये एक बहुत शानदार मौका है पंजाब पावर वाले स्टूडेंट्स का। ASSISTANT LINEMAN की 1690 वैकेंसीज आई हैं, मतलब समझ लो 1700 लगभग हो गई। तो सरकार बदली तो माहौल पूरा बदल गया है। यहाँ पर 1700 वैकेंसी लगभग मान लो 1690 क्योंकि है पंजाब पावर में ASSISTANT LINEMAN के लिए। आइए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर और जल्दी से कम समय में ज्यादा से ज्यादा पॉइंटों को समझते हैं कि क्या-क्या इसमें मांगा है। चलिए, तो यहां पर आप लोग यहां देख सकते हैं पंजाब पावर की ये जो वैकेंसी है, ये सबसे पहले तो 31 जुलाई से 29 अगस्त तक यहां पर इसकी डेट है, मतलब 31 जुलाई से भरना शुरू होगा और 29 अगस्त तक भर सकते हैं। फिर यहां पर कैटेगरी वाइज इन्होंने दिया हुआ है, मतलब बहुत लंबा चौड़ा कैटेगरी वाइज दिया हुआ है कि कौन सी कैटेगरी को कितनी वैकेंसी किस डिपार्टमेंट में है। चलो खैर, उसके लिए हम लोग इतना जानते हैं कि केवल सोलह सौ, सोलह नब्बे जो है हमारी कुल वैकेंसीज हैं। अब यहाँ पर एक बात को ध्यान समझिएगा, सबसे पहला क्वेश्चन सबके दिमाग में यही आएगा कि ये वैकेंसी सर मैं और अदर स्टेट का हूँ, भर सकता हूँ क्या? तो आपके अगर 10वीं में पंजाबी है तो ही आप इसको भर सकते हैं, अदरवाइज ये आप नहीं भर सकते। या फिर आपका डोमिसाइल है तभी आप इसे भर सकते हैं, आप इसे नहीं भर सकते। देखो, आप जाहिर सी बात है अदर स्टेट में हो तो 10वीं में आपकी पंजाबी होगी नहीं, तो इसका मतलब ये पंजाबियों के लिए बहुत ही शानदार मौका है, क्योंकि एक छोटे से राज्य में 1700 वैकेंसी होना बहुत बड़ा राज्य नहीं है। 1700 वैकेंसी होना मतलब बहुत शानदार आला दर्जे की मतलब वैकेंसीज आई हुई हैं यहाँ पे। आइए बात करते हैं, कोई अलग से वुमेन्स कोटा नहीं है, पहले ही साफ मेंशन कर दिया है कि वुमेन्स कोटा कोई अलग से नहीं है, सेपरेट रिजर्वेशन नहीं है। जो रिजर्वेशन यहाँ पर कैटेगरी वाइज हो रहा है कि S C S T O B C के हिसाब से, बस वही जो बैठेंगी उसमें, जो वुमेन्स उस कैटेगरी में जिस कैटेगरी में बैठ जाएंगी उस कैटेगरी में वो लागू कर लेंगी। चलिए, तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं इस पोस्ट के लिए क्या चाहिए। इस पोस्ट के लिए आईटीआई होनी चाहिए, मैं आपको बता दूं यहाँ पे, ठीक है। वायरमैन इलेक्ट्रीशियन से सारी आईटीआई ये चलेगी, वायरमैन इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से आपकी आईटीआई अगर है तो आप इस पोस्ट को भर सकते हैं, ठीक है। हाँ, कोई भी अगर हायर डिग्री है तो आप इस पोस्ट के लिए वैलिड हैं, पर ये लोअर डिग्री होना जरूरी है। साफ लिखा है कि candidate who possesses higher education, तो जो हायर एजुकेशन पोजेस करता है, डिग्री भी डिप्लोमा भी, सबको कंसिडर किया जाएगा, पर उसके साथ में ये आईटीआई जरूर होनी चाहिए, मतलब आईटीआई जरूर किया हुआ होना चाहिए। भैया उम्र के साथ में बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पर 18 से 37 साल तक की उम्र है जनरल की, ठीक है। और फिर जो हमारी, अ, गवर्नमेंट रिलैक्सेशन देती है वो गवर्नमेंट का रिलैक्सेशन यहाँ पर लागू होता है। चलिए अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु पे, जैसे क्वेश्चन पेपर। यार पेपर का पैटर्न बहुत इंपॉर्टेंट है, 100 क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे 100 क्वेश्चन है तो 50 क्वेश्चन तो आपके भैया टेक्निकल के हैं, सीधा सीधा मतलब 50% टेक्निकल में लाना ही है। पंजाबी के 20 क्वेश्चन है, ठीक है, तो जो पंजाबी होंगे आ, हमारे छात्र वो डेफिनेटली इसमें अच्छा स्कोर कर ही लेंगे, ठीक है। जनरल नॉलेज में 10 नंबर, रीजनिंग में 10 नंबर, अर्थमेटिक में 10 नंबर। तो आप ये देखिए कि अगर आपने टेक्निकल बहुत हद तक सही कर लिया तो पंजाबी लगभग सब लोग से सब लोग लगभग सा सेम सा कर ही देंगे। तो यहाँ मेन मुद्दा फंसेगा इन तीनों पे। 30 में से अच्छा खासा स्कोर नंबर यहाँ पर अगर आप ला रहे हैं तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन यहाँ पर होगा, ठीक है। अगर यहाँ पे 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है हमें यहाँ पर दिख रहे हैं, एक बात पहले ही बता दूं, या तो इंग्लिश में होगा या पंजाबी में होगा, हिंदी वाला कोई गल होनी नहीं है इत्थे, इत्थे हिंदी वाली कोई गल नहीं होनी। और ये बात ध्यान समझिए कि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, मतलब पेल के तुक्का भी मारा जा सकता है, खाली कुछ छोड़ के आना नहीं है आपको पेपर में। तो आ, हमने इधर जितनी भी इंपॉर्टेंट गल थी वो कर रही है, तो आप तैयार हो जाइए यार अब बस इस वैकेंसी के लिए। मतलब इससे ज़्यादा बेहतरीन मौका क्या होगा कि आप 1690 आपकी वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो याद रखिए चैनल को ना सब्सक्राइब करके रख लो, क्योंकि रोज़ शाम चार बजे, रोज़ शाम चार बजे मैं आप लोगों के लिए एमसीक्यू प्रैक्टिस लेके आता हूं और वो बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू प्रैक्टिस है आपके पेपर के लिए। ये जो एमसीक्यू है ये चुने गए हैं स्पेशली, ठीक है, ताकि आपको बहुत अच्छी प्रैक्टिस मिल सके पेपर पैटर्न के हिसाब से। तो मुलाकात करते हैं चार बजे शाम को। Thank you and and have a nice day. सत श्री अकाल। और लग जाइए बिकॉज आपके लिए ये बहुत अच्छा मौका है सरकार बदलने के बाद में एकदम से 1700 वैकेंसी आना, मतलब है ना, चक दे फड्डे नब्बे गिल्ली। Bye bye, tata, take care.